अदा मिसेज इंडिया और अदा वोमेन फाउंडेशन द्वारा 19 सितंबर को गोरकपूर में अदा मिस एंड मिसेज पुर्वांचल और क्लासिक प्लस का आयोजन किया गया परतियोकता में अदा मिस एंड मिसेज पुर्वांचल और क्लासिक पुर्वांचल जिसमें मिस के कैटेगरी में रितिका सिंग विजई रही फर्स्ट रनर अप अमरिता प्रितम, सेकंड रनर अप डिला अंजना बासू रही इसी तरह मिसेस की कैटेगरी में शालिनी मिश्रा मिसेस पुर्वान चल बनी इस सम्मन में गोरकपुन नियुज से बात करते हुए परतियोकता की आरगेनाईजर अरचनास सिंग ने कहा कि बहुत ही अच्छे तरीके से इस शो को आरगनाईज किया गया था गोरकपुन नियुज से बात करते हुए अरचनास सिंग ने बताया जी मेरा नाम अरचना सिंग है और मैं मिस एंड विसस कूरवांचल के ऑरगनाईजर हूँ तर ये अभी पिछले सब्ता ही आयोजन हुआ है ये गोकु लतिती भवन में ये आयोजन हुआ है ये ब्यूटी प्रिजेंट इसको बोलते हैं जिसको हिंदी में हम लोग संदर्य प्रतियोगिता के नाम से जानते हैं और ये गोरकपुर में ये हुआ है और गोरकपुर में आये दिन यहाँ पे होता रहता था ये कारकरम लेकिन मुझे लगा कि एक बहुत अच्छा सा मंच या प्लेट फॉर्म नहीं है जहाँ पे हमारी घर की बेटियां बहुएं और महिलाएं जाएं और अपने आपको वहाँ पे एक्स्पूस करें दिखाएं कि हाँ हम भी कुछ हैं यह सोचते हुए मैंने आदा मिस्स इंडिया जो की देहरादून की एक बहुत बड़ी कमपनी है और चार-पांस साल से यह अपने जो शो है यह नसनल लेवल पे कराती आ रही है फिर मैंने उससे टाइप किया और टाइप करके मैं उन्हें यहाँ पे लियाई और उनसे टाइप करने का यह था कि आपके शहर की जैसे कंचन सोनी हो गई प्रतिमा राय हो गई शाइनी हो गई प्रतिमा योगी हो गई यह सब लोग पिछले चार सालों में यह लोग वहाँ से मॉडल बनके आए थी और इन लोग की ग्रूमिंग के बाद इन लोगों को मैंने देखा बाकी में बहुत ज़्यादा इंप्रूब्मेंट था तो मुझे लगा कि मुझे भी एक ऐसी कंपनी के साथ टाइप करके और गोरखपूर में वो प्लेट फॉर्म देना चाहिए इसी को मुद्दे नज़र रखते हुए हमने यहाँ पर यह कारक्रम पिछले हब्दे कराया है और जो काफी अच्छा रहा और हमारी उमीदों से ज़्यादा यह कारक्रम सक्सेटार लोगों ने काफी सराहा इसे और अब जो हमारी वीनर्स है यह नेसनल लेवल पर जाएंगी और गोरखपूर को रिप्रेजेंट करेंगी गोरखपूर का नाम करेंगी और जो भी कंटेस्टेंट है वो नेसनल लेवल पर जा सकती है और गोरखपूर का नाम आगी ले जा सकती है